aam aadmi party के कई दिग्गज नेता पहले से ही जेल में बंद हैं। दरअसल सीएम केजरीवाल से लेकर पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया तक सभी जेल में हैं। इसके अलावा पूर्व स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन भी जेल में हैं। ऐसे में दिल्ली की राज्य सरकार की मुश्किलें पहले ही बढ़ी हुई हैं। अब aam aadmi party की एक और दिग्गज नेता Atishi की भी मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। दरअसल आपको बता दें कि उनतीस जून को aam aadmi party के नेता Atishi को मानहानि मामले में court में पेश होना पड़ा था। इस मामले में अब अगली सुनवाई 23 July को होने वाली है। तो चलिए बताते हैं क्या है पूरा मामला। दरअसल मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक दिल्ली के सीएम arvind kejriwal और आप नेता Atishi ने बीजेपी पर आरोप लगाया था कि वो आपके विधायकों को पैसे देकर खरीदने की कोशिश कर रही है। उनका आरोप था कि बीजेपी केजरीवाल की सरकार को खत्म करने के लिए खरीद फरोख्त का फॉर्मूला अपना रही है। इस पर बीजेपी नेता प्रवीण शंकर कपूर ने court में याचिका देते हुए आरोप लगाया कि आपके नेताओं ने बिना किसी सबूत के बीजेपी पर इतना बड़ा आरोप लगाया है, भाजपा की छवि को इससे नुकसान पहुंचा है। इसी मामले में कल court में सुनवाई हुई थी। बता दें कि Atishi को court में पेश होने के लिए कहा गया था, लेकिन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से वो पेश हुई। इस पर भी भाजपा नेता ने आपत्ति जताई। उन्होंने कहा कि आरोपी Atishi अपने अधिवक्ता के साथ बीसी के माध्यम से court में पेश हुई हैं और समन मिलने के बावजूद कहा कि उन्हें समन नहीं मिला। अगली सुनवाई के दौरान उन्हें court में पेश होकर जमानत लेनी होगी और मुकदमे को फेस करना होगा। इस मामले में अगली सुनवाई करीब 25 दिन के बाद है, 23 July को होने वाली है। बता दें कि अगर ऐसे में Atishi की भी गिरफ्तारी होती है तो ये aam aadmi party के लिए आने वाले विधानसभा चुनाव से पहले एक बहुत बड़ा झटका साबित होने वाला है। वैसे आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।